मान लीजिए आज रात आपको दिल्ली एयरपोर्ट से फ्लाइट लेनी है, आपको जाना है, तो आपका फ्लाइट टाइम नजदीक आ रहा है, पर एक बड़ा ट्रैफिक जाम लगा हुआ है। आपको ट्रैफिक जाम कैसा लगेगा? बुरा लगेगा ना? भले ही आप अपनी सपनों वाली गाड़ी में बैठी हो, ठीक है ना? अब जैसे तैसे आप एयरपोर्ट पहुंची, प्लेन में बैठी और वो उड़ गया। अब आप ऊपर पहुंचे और फिर आपने नीचे देखा, अब भी जाम लगा था। अब ये कितना सुंदर लग रहा है, सफेद और लाल रोशनियों की लड़ियों जैसा। ये सच में सुंदर होता है। आपने इसे देखा है? हाँ। हुआ बस इतना है कि थोड़ी सी दूरी हो गई है, है ना? एक बार अगर थोड़ी सी दूरी बन जाए, अब ये समस्या नहीं होती। आपको पता है कि इसे कैसे संभालना है। ये वही बात है, आपके मन की प्रकृति, आपके जीवन के इन उपकरणों की प्रकृति जिसे हम शरीर और मन कहते हैं। योग में हम शरीर और मन नहीं कहते। एक भौतिक शरीर है और एक मानसिक शरीर है, क्योंकि मन केवल दुर्भाग्य से यूरोपियन आइडिया है कि मन यहाँ बैठा हुआ है। नहीं, असल में आप किसी चीज को मन कहते हैं क्योंकि उसमें एक खास मात्रा में बुद्धि और याददाश्त है, इसलिए आप उसे मन कह रहे हैं, है ना? आपको याद है कि पांच पीढ़ी पहले आपकी परदादी कैसी दिखती थी? नहीं, पर उनकी नाक आपके चेहरे पर बैठी हुई है। लाखों साल पहले आपके पूर्वज कैसे हुआ करते थे? अब तक आपकी त्वचा की कोशिकाओं को ये याद है कि उनकी त्वचा का रंग कैसा था, हाँ या ना? तो आपके शरीर की हर कोशिका में उससे अरबों गुना ज्यादा यादें हैं जितनी आपके दिमाग में संभालने की क्षमता है। अभी हम सबसे जटिल केमिकल फैक्ट्री की बात कर रहे थे। अगर आप देखें कि डीएनए का एक मॉलिक्यूल एक मिनट में जितने काम कर रहा है, इस धरती के सारे कारखाने मिलकर नहीं कर सकते, इस दुनिया के सारे कंप्यूटर्स और सुपर कंप्यूटर्स उतने काम नहीं कर सकते। ये इस तरह से काम कर रहा है। तो अगर बुद्धि और याददाश्त दोनों की बात की जाए तो ये सारे सिस्टम में फैला हुआ है ना? कम से कम आपका न्यूरोलॉजिकल सिस्टम हर जगह फैला हुआ है, ये तो आप देख सकते हैं। तो मन एक जगह नहीं होता, मन का एक शरीर होता है, यादों का एक शरीर होता है, भौतिकता का एक शरीर होता है, ऊर्जा का एक शरीर होता है। तो अगर आप जिसे मैं कहते हैं बस उसके एक हिस्से को देखें और लगातार उसके साथ ही खेलते रहें। अगर आपको नहीं पता कि बाकी चीजों को कैसे चलाया जाए, वो चीजें बस यूं ही तो कैसे काम कर रही हैं। ये कुछ ऐसा हुआ जैसे कोई गाड़ी तो चला रहा है लेकिन हैंड ब्रेक लगा हुआ है। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता, उन्हें लगता है थ्रॉटल दबाते जाओ दबाते जाओ ये चलती रहेगी। नहीं, इसमें आग लग सकती है, कार में आग पकड़ सकती है अगर आप ब्रेक चालू हो तो, है ना? अभी ज्यादातर लोग ऐसे ही, क्योंकि वो किसी स्कूल या कॉलेज में आ गए हैं और अब उनमें थोड़ी सी तार्किक बुद्धि आ गई है और वो भी हर तरह की बाहरी जानकारियों से, और उससे वो ये हर तरह के काम कर रहे हैं। इंट्रोस्पेक्शन, आत्मचिंतन, कौन किस पर आत्मचिंतन कर रहा है? ये सारे के सारे पश्चिमी विचार हैं जिन्होंने इंसानियत को बहुत ज्यादा तकलीफ पहुंचाई है। मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया उन जानकारियों का एक नतीजा है जिन्हें आपने इकट्ठा किया है और आप उन्हें कैसे प्रोसेस करते हैं, यह है ना? अगर आप उसे थोड़ा सा दूर रख दें तो इसका आप पर कोई असर नहीं होगा। जब आपको जरूरत है उसका इस्तेमाल कीजिए, जब जरूरत नहीं है आपको उसे अलग रख देना चाहिए। पर फिलहाल लोगों को ऐसा लगता है कि वो हर समय सोचते रहते हैं, जिसे आप इंट्रोस्पेक्शन कह रही हैं। ये एक तरह की मानसिक दस्त है, ये बस चलती ही जा रही है। आप इसे हर तरह के नाम दे रहे हैं, पर असल में देखिए, सोचना मतलब आप जागरूकता में अपनी विचार प्रक्रिया को एक निश्चित दिशा में ले जाना चाहती हैं, उसे सोचना कहते हैं। अगर ये हर समय चलती रहती है तो इसे दस्त कहते हैं, है ना? तो आपको दोनों के बीच का अंतर पता होना चाहिए। क्या ये एक जागरूक प्रक्रिया है या ये बस ऐसे ही बेकाबू भाग रही है? ये बहुत जरूरी है। तो आत्मचिंतन का मतलब है पीछे की ओर देखने वाला जीवन का शीशा। आज आप एक युवा लड़की हैं, लेकिन अगर आप आत्मचिंतन या इंट्रोस्पेक्शन करेंगी तो आपको अभी से लगेगा कि आप बहुत जी गई हैं। हाँ, सबसे बड़ी समझदारी की बात लोग ये सोचते हैं, शेक्सपियर ने निकाला था, मैं रहूं या ना रहूं। ये सवाल सबसे ज्यादा बुद्धिमानी भरा सवाल समझा जाता है। मुझे बताइएगा, अगर आप आनंद में होते, आप सोचते कि मैं रहूं या ना रहूं? केवल अगर आप दुखी हों तो, केवल तब जब आप जीवन को बोझ समझ रहे हो तभी आप ये सोचेंगे कि मैं रहूं या ना रहूं, है ना? तो कई मायनों में आपका आत्मचिंतन, चाहे आप ये थोड़ा थोड़ा करके कर रहे हों या ज्यादा ज्यादा, ये दिमागी बीमारियों की बुनियाद है, क्योंकि आप उस कचरे के डिब्बे में समाधान ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं जिसको आप अपना मन कहते हैं। वहां है क्या? केवल वही जो आप में पांच इंद्रियों के माध्यम से आया है और कुछ भी नहीं। अगर आप कुछ नया ढूंढ रहे हैं तो मैं आपको ये बता दूं, क्या आपका कंप्यूटर उसमें डाली गई जानकारी के आगे कुछ भी कर पाता है? ऐसा ही आपके मन के साथ भी है। ये ये शरीर एक गणना की प्रक्रिया है, शायद उन कंप्यूटर से कहीं ज्यादा जटिल जिन्हें आप चला रहे हैं, पर असल में ये एक गणना करने वाला काम ही है, बिना जानकारी के ये काम नहीं करता। तो अगर आपको जानकारी पता है, आपने ही ये सॉफ्टवेयर लिखा है, आपको इसका डेटा पता है, तो आपको पता होगा कि ये क्या कर सकता है और क्या नहीं, तो उसमें आत्मचिंतन क्या करना है? तो क्या मैं ज्यादा सोच रही हूँ या आत्मचिंतन कर रही हूँ? दोनों की जरूरत नहीं है। आपको चीजों को देखने के लिए और स्पष्टता की जरूरत है। अगर आप किसी चीज को देखें, उसे उतनी ही स्पष्टता से देख सकें जैसी वो सच में है, तब किसी चीज के लिए आत्मचिंतन की जरूरत नहीं है। अभी आप युवा हैं, पर तो मैं मैं बस आपको ये बता रहा हूँ, देखिए किसी की जिंदगी कितनी लंबी है, ये अगर आपके अनुभव के संदर्भ में बात करें तो, ना कि आपकी उम्र के। आपने कभी इस पर गौर किया है, किसी एक दिन जब आप बड़ी खुश होती हैं, 24 घंटे एक पल जैसे निकल जाते हैं, ऐसा होता है ना? किसी और दिन आप थोड़े निराश हैं, 24 घंटे हजार साल जैसे लगते हैं। हाँ, तो सिर्फ दुखी लोग लंबी जिंदगी जीते हैं। अगर आप आनंद में हैं तो ये पूरी हो जाती है इससे पहले कि आप समझ पाए कि हो क्या रहा है, इससे पहले कि आप समझ पाए ये सब किस लिए था, अंतिम संस्कार। हाँ, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं ऐसा फील करता हूँ जैसे मैं परसों ही पैदा हुआ था। देखिए मुझे तो प्रॉब्लम यहाँ पर है, हम अपनी जिंदगी को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं आत्मचिंतन से, नैतिकता से, मूल्यों से, विचारों से, फिलॉसफी से, धारणाओं से, रोल मॉडल से, इससे और उससे। नहीं, इनकी जरूरत नहीं है। होना ये चाहिए कि ये जीवन उमंग से भरा हो, ये अपनी सर्वोच्च संभावना तक पहुंचे, ये चमक उठे। अगर आप हर वक्त चमकते रहें तो शारीरिक रूप से आप बढ़िया रहेंगे, आपकी प्रतिभा खिल उठेगी, सब कुछ बढ़िया होगा। और क्या दुनिया में भी ऐसा होगा? नहीं, दुनिया कभी भी सौ प्रतिशत वैसी नहीं चलेगी जैसी आप चाहते हैं कि चले, क्योंकि आप, आप तीनों युवा हैं, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, और यहाँ बहुत से युवा हैं, मैं आप सभी को ये बता रहा हूँ, क्योंकि आप में बहुतों ने ये सपना संजो रखा होगा कि आपको एक आदर्श इंसान मिल जाएगा आपके जीवन में। कृष्ण सबसे अद्भुत पुरुष, उनकी पत्नियां हमेशा शिकायत करती रहती थीं, इसलिए नहीं कि उनमें कुछ गलत था, क्योंकि इस सृष्टि की प्रकृति ही ऐसी है कि दुनिया में कोई भी ठीक वैसा नहीं हो सकता जैसा कि आप चाहते हैं, हाँ या ना? तो एक ऑप्शन है, ये एक व्यक्ति, आप इस व्यक्ति को वैसा बना सकते हैं जैसा आप चाहते हैं। अगर आप ये एक चीज कर लें तो इन सब चीज़ों की ज़रूरत ही क्या है?
Overthinking को कम करने के लिए यहाँ कुछ विस्तृत तरीके हैं। समय व्यवस्थित करें। जब आप ओवरथिंक करने के लिए प्रवृत्त होते हैं तो समय को साकार करने के लिए एक सेट का अनुसरण करें। एक निर्धारित समय में ध्यान या प्राणायाम जैसी सक्रियता करें जो आपको शांति और संतुलन देगी। मन को वश में करें। अपने मन को शांत करने के लिए मेधावी योग अभ्यास, ध्यान या आत्म साक्षात्कार की तकनीकें सीखें। ये तकनीकें आपको वर्तमान में मौजूदा रहने में मदद कर सकती है। अपनी भावनाओं को व्यक्त करें। अपनी चिंताओं और चिंताओं को अपने दोस्तों, परिवार या विशेषज्ञ के साथ साझा करें। बातचीत करने से आपको नए दृष्टिकोण मिल सकते हैं और आपको सही दिशा में ले जा सकते हैं। सकारात्मक सोच बढ़ाएं। अपने दिमाग को सकारात्मक विचारों की ओर मोड़ें। किसी भी स्थिति में आप क्या सीख सकते हैं यह सोचें और सकारात्मक रूप से सोचें। समय निर्धारित करें। अपने दिन को समय सारित करें और अपने विचारों को नियंत्रित करने के लिए निर्धारित समय बनाएं। मनोवैज्ञानिक तकनीकें। कुछ मनोवैज्ञानिक तकनीकों का अभ्यास करें जैसे कि Mindfulness, ध्यान और संवेदनशीलता। स्वस्थ जीवन शैली, स्वस्थ भोजन, नियमित व्यायाम और पर्याप्त नींद लें। ये आपके दिमाग को स्वस्थ और शांत रखने में मदद करेंगे। कार्य में ध्यान केंद्रित करें। अपने कार्यों में खो जाए और अपने ध्यान को वर्तमान में लाए। इससे आपका मन ओवरथिंक करने की आदत से बाहर निकलेगा। कर्म योग अभ्यास करें। कर्म योग आपको वर्तमान में जीने की कला सिखाता है। इसका मतलब है कि आपको केवल कार्रवाई पर ध्यान केंद्रित करना होता है, न कि परिणाम पर। इन तकनीकों का अभ्यास करके आप अपने अत्यधिक सोचने की आदत को कम कर सकते हैं और अपने जीवन को अधिक सकारात्मक और शांत बना सकते हैं।